दोस्तों, आप सभी का स्वागत है 9 फरवरी 2024 के दिन शुक्रवार की सबसे बड़ी अमावस्या मौनी अमावस्या। इस दिन माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से बना दिव्य और दुर्लभ महाशुभ संयोग काल सर्प योग। 12 राशियों में से 4 राशियां होंगी करोड़पति मालामाल। यूं कहे कि अब माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा से 12 राशियों में से 4 राशि वालों को 9 फरवरी यानी कि मौनी अमावस्या के दिन इन्हें करोड़पति मालामाल बनने से कोई नहीं रोक सकता। माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी स्वयं इन 4 राशि वालों के जीवन के सभी दुख, दर्द और कष्ट दूर करने वाले हैं। अब इन 4 राशि वालों के जीवन में माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से आने वाली है अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे अब इन 4 राशि वालों का जीवन पूरी तरह से बदल जाएगा। दोस्तों, ये 4 भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी हैं जो माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा से 9 फरवरी मौनी अमावस्या के दिन करोड़पति बनने वाली है, धन से मालामाल बनने वाली है। आज की इस वीडियो में हम आपको उन्हीं 4 भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए आप लोग इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें, बिल्कुल भी वीडियो को मिस ना करें, क्योंकि यह वीडियो इन 4 राशि वालों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण रहने वाला है। दोस्तों, वीडियो को शुरू करें। सबसे पहले माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के सच्चे भक्त हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को एक लाइक अवश्य कर दें और कमेंट बॉक्स में माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी अवश्य लिख दें, जिससे कि माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी जी का आशीर्वाद आपको सीधे प्राप्त हो सके। दोस्तों, आपको बता दें, हिंदू धर्म में अमावस्या का दिन बेहद ही खास माना जाता है। इस दिन स्नान, दान, पूजा पाठ में तर्पण आदि करना लाभकारी माना गया है। दोस्तों, आपको बता दें कि सनातन धर्म में अमावस्या की तिथि का विशेष महत्व है। इस अवसर पर जगत के पालनहार भगवान श्री हरि विष्णु जी की पूजा व्रत करने का विधान है। साथ ही पिंडदान और पितरों का तर्पण किया जाता है। मान्यता के अनुसार अमावस्या तिथि पर गंगा स्नान, पूजा, जप तप और दान करने से साधक को शुभ फल की प्राप्ति होती है। कहा जाता है कि तर्पण करने से पूर्वज प्रसन्न होते हैं, उनकी कृपा व्यक्ति पर सदैव बनी रहती है। दोस्तों, आपको बता दें कि सनातन धर्म में अमावस्या की तिथि का विशेष महत्व है। प्रत्येक माह के कृष्ण पक्ष की 15वीं तिथि अमावस्या कहलाती है। यह वह समय है जब चंद्रमा पूर्ण रूप से अदृश्य हो जाता है, अर्थात दिखाई नहीं देता। माघ माह में पड़ने वाली अमावस्या को मौनी अमावस्या भी कहा जाता है। इस तिथि पर कई साधक मौन साधना करते हैं, जिस कारण इसे मौनी अमावस्या के नाम से जाना जाता है। आपको बता दें, माघ माह की अमावस्या तिथि 9 फरवरी को सुबह आठ बजकर पांच मिनट पर शुरू हो रही है। वहीं इसका समापन 10 फरवरी प्रातः चार बजकर बाईस पर होगा। ऐसे में मौनी अमावस्या 9 फरवरी शुक्रवार के दिन मनाई जाएगी। मौनी अमावस्या पर गंगा स्नान ब्रह्म मुहूर्त से ही शुरू हो जाता है और पूरे दिन चलता है। बताना चाहेंगे आपको माघ माह में पड़ने वाली मौनी अमावस्या पर पवित्र नदियों में स्नान करने के बाद कई साधक पूरे दिन मौन व्रत भी धारण कर करते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार चंद्रदेव को मन के देवता माना जाता है। अमावस्या के दिन चंद्रमा नहीं दिखाई देता, जिस कारण मन की स्थिति बिगड़ सकती है। ऐसे में अमावस्या तिथि पर मौन रहकर मन को नियंत्रण रखने का प्रयास किया जाता है। दोस्तों, आपको बता दें, मौनी अमावस्या पर पवित्र नदी विशेषकर गंगा स्नान करने का विधान है। माना जाता है कि अमावस्या पर देवता और पितृ प्रयागराज के संगम में स्नान करने ने आते हैं। ऐसे में जो भी व्यक्ति ब्रह्म मुहूर्त में गंगा नदी में स्नान करता है, उसे लंबी आयु के साथ साथ आरोग्य की भी प्राप्ति होती है। यदि आपके लिए गंगा नदी में जाकर स्नान करना संभव नहीं है, तो ऐसे में आप घर पर पानी में ही गंगा जल मिलाकर भी स्नान कर सकते हैं। दोस्तों, चलिए अब बात करते हैं उन खुशनसीब और भाग्यशाली चार राशियों की, जिन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों पर माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा होने वाली है। उन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से जो पहली राशि आती है वह है सिंह राशि। सिंह राशि वालों को बता दें, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा से आप लोगों के लिए समय बहुत ही अब अच्छा आने वाला है। माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी आपके ऊपर बेहद प्रसन्न है, आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। मेष राशि वालों, जिसकी वजह से समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी। और आपको बता दें कि माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा से आपको अब सफलता के नए अवसर प्राप्त होने वाले हैं। उन अवसरों को प्राप्त करके आप अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। आपको बता दें, जो भी आपके रुके हुए कार्य थे वे अब समय पर पूरे होने लगेंगे। आपको बता दें कि जो भी कार्य आप शुरू करना चाहते हैं उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होगी। दोस्तों, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से सिंह राशि वालों आपके आय के साधनों में वृद्धि होगी। दोस्तों, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से आपको धन लाभ प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे। आपके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा, साथ ही साथ आपके कारोबार में वृद्धि होगी, सामाजिक क्षेत्रों में सफलता प्राप्त होगी। अचानक से धन लाभ प्राप्ति की आपके लिए संभावना बन रही है। साथ ही साथ यदि आप नया वाहन या मकान खरीदने को लेकर कोई योजना बना रहे हैं तो यह योजना आपकी अवश्य ही सफल होगी।
माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा सिंह राशि वालों आपके ऊपर बन रही है। समय अब आपकी पूर्णता पक्ष में है। समय का आप भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से न जाने दें। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह है कुंभ राशि। कुंभ राशि वालों को बता दें कि माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से आपको बहुत जल्द कोई शुभ संदेश मिलने के योग्य बन रहे हैं। दोस्तों, आपके द्वारा की गई मेहनत का अब आपको फायदा प्राप्त होगा। आपको बता दें, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा से ही आपकी आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होगी। आपके रुके हुए कार्य अब सफलतापूर्वक बनेंगे। दोस्तों के साथ मेलजोल बढ़ेगा। साथ ही साथ इस राशि के लोगों को अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी सफलताओं की प्राप्ति होने वाली है। परिवार और जीवन साथी का आपको पूरा सहयोग प्राप्त होगा। आपकी मधुर वाणी की वजह से आपके सभी काम सफलतापूर्वक पूरे होंगे। भगवान शनिदेव जी की विशेष कृपा आपके ऊपर बनी हुई है, जिसकी वजह से आपकी धन संबंधित जो भी परेशानियां हैं वे सभी परेशानियां दूर होंगी और साथ ही साथ जो भी कार्य आपके सालों साल से रुके हुए थे वे कार्य अब आपके सफलतापूर्वक पूरे होंगे। आपको बता दें, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा कुंभ राशि वालों आपके ऊपर बन रही है। आप दिन दुगना रात चौगुना तरक्की करेंगे और अपने जीवन में आगे बढ़ेंगे। आप अपनी सफलताओं के अब झंडे गाड़ देंगे, जिससे दुनिया आपका जलवा देखेगी। कहना गलत नहीं होगा, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से अब आपके लिए समय बहुत ही अच्छा साबित होने वाला है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि है वह है कन्या राशि। कन्या राशि वालों को बता दें, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा आपके ऊपर बनी हुई है। कन्या राशि वालों आपको बता दें, न केवल आपको धन लाभ होगा बल्कि आपके व्यापार में खूब वृद्धि भी होगी। इसके अलावा जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के पूरे योग्य हैं। साथ ही साथ जो लोग विदेश में नौकरी करने का सपना देख रहे हैं उनका यह सपना पूरा होने के योग्य बन रहे हैं। माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की विशेष कृपा कन्या राशि वालों आपके ऊपर बन रही है। साथ ही साथ जो लोग व्यापार करते हैं उन्हें व्यापार में अधिक मुनाफा होगा। धन लाभ प्राप्ति के अनेक अवसर कन्या राशि वालों अब आपको मिलने वाला है। साथ ही साथ जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ति होगी और साथ ही साथ उनके घर परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा। प्रेम संबंध मजबूत होंगे। साथ ही साथ आपके सभी कार्य सफलतापूर्वक पूरे हो जाएंगे। साथ ही साथ जो लोग नया वाहन या घर खरीदने की योजना बना रहे हैं तो वह योजना भी इनकी अवश्य ही सफल होगी।
माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी आपके ऊपर कृपा दृष्टि बनाए हुए हैं। आपकी समस्त मनोकामनाएं पूरी होंगी। माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी अब आपको अपने जीवन में अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और सफलता की प्राप्ति होने वाली है, जिससे कन्या राशि वालों आपका जीवन बदल जाएगा। जी हां दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह राशि है तुला राशि। दोस्तों, तुला राशि वालों को बता दें, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा से ही आपके लिए समय अब बहुत ही बेहतरीन होने वाला है। आपको बता दें, आपको न केवल मान सम्मान मिलेगा बल्कि समाज द्वारा आपकी काफी तारीफ भी की जाएगी। इसके अलावा आपको अपने जीवन में ऐसे नए अवसर मिलने वाले हैं जिससे आपके जीवन में अच्छा बदलाव होगा। जी हां दोस्तों, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा आपके ऊपर बन रही है। इसके साथ ही आपको काफी धन लाभ भी होगा। जब एक तरफ परिवार में खुशियों का माहौल बना रहेगा, वहीं दूसरी तरफ व्यापार में वृद्धि होगी। तुला राशि वालों, अब आपको चारों तरफ से लाभ ही लाभ मिलने वाला है। माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा आपके ऊपर बन रही है। साथ ही साथ जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी पूरे योग बन रहे हैं। तुला राशि वालों, आपको बता दें, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा से अब आपके लिए धन प्राप्त के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा और आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी। इसके साथ ही आपके घर परिवार में खुशियों का माहौल रहेगा। जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उन्हें संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा, जिससे आपके घर परिवार में खुशियां ही खुशियां होंगी। दोस्तों, आपको बता दें, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा से तुला राशि वालों, अब आपके जीवन में आपको अपार खुशियों की प्राप्ति होगी, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। कहना गलत नहीं होगा। सिंह राशि वालों, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से अब समय आपके लिए पूर्णता पक्ष में है। दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह है मीन राशि। मीन राशि वालों को बता दें, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा से अब आपको बहुत जल्द अच्छी खबर मिलने के योग बन रहे हैं। जी हां दोस्तों, आपको बता दें, आपकी मेहनत का अब आपको फल मिलने वाला है। आपको बता दें, जो आपने मेहनत की है उसका फल अब आपको प्राप्त होगा, जिससे आपकी खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा। आपको बता दें, आपके रुके हुए कार्य माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से अब समय पर पूरे होंगे। आपको अपने परिवार तथा दोस्तों का पूरा साथ मिलेगा। आपको बता दें, आप लोगों के ऊपर माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की असीम कृपा बनी हुई है और माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा से आपकी धन संबंधित सभी जो परेशानी थी अब वे परेशानियां दूर हो जाएंगी और आपको धन प्राप्ति के अनेकों अवसर प्राप्त होंगे। धन में खूब वृद्धि होगी और अनेक प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी बड़ी सफलताएं अब आपको प्राप्त होने वाली है। आपको बता दें, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा आपके ऊपर विशेष रूप से बन रही है। साथ ही साथ आपको बता दें, जो लोग नौकरी करते हैं उन्हें नौकरी में पदोन्नति के साथ साथ वेतन वृद्धि के भी योग्य हैं। आपको बता दें कि माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी की कृपा से मीन राशि वालों, आपके जीवन की समस्त परेशानियों का अब अंत होगा और आपको अपने जीवन में मिलने वाली है अब अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे आपका जीवन बदल जाएगा। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर बताएं और हमें सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।